पाकिस्तानी गोलाबारी में पंजाब के मोगा का रहली वाला जवान हुआ शहीद सीमा पर पाकिस्तानी दहशतगर्दो द्वारा रजोरी जिले के नौ शहरत सेक्टर के भवानी जांगर शेत्र में की गई गोलाबारी में शहीद हुए मोगा जिले के गाउं तलवंडी मालया के जवान जस्प्रीट सिंग जस्सी की मौत की खबर सुनते ही परिवारी सदस्यों को जस्सी की मौत पर विश्वास नहीं हुँ रहा है महीं पूरे गाउं में भी शोक की लहर है मिली जानकारी अनुसार जस्प्रीट गरीब परिवार से संबंदित था जस्प्रीट जस्सी लगवग चार वर्ष पहले भारती सेना की आठ सिक लाई यूनिट में भरती हुआ था जस्प्रीट सिंग जस्सी ने अपनी बड़ी बहन पर मिंदर कौर की शादी दिसंबर महीने में की थी तथा उसके बाद भारत पाकिस्तान सीमा पर ड्यूटी दे रहा था जहां आज वो पाकिस्तान की दहशत गर्दी की गोली का शिकार हो गया जस्सी का शब गाउं आने पर पूरे सैन ने समान से अंतिम संस्कार किया जाएगा ज्यादा जानकारी के लिए बात करते हैं अपने समवादाता विपिनो कारजी से विपिन जी एक बार फिर पंजाब का नौजवान पाकिस्तान की दहशत गर्दी का शिकार हो गया है जिन में जगवा था थी देश के लिए कुछ करना चाहता है तो कल वो जम्मु कश्मीर के नाश्वरा जो सेक्टर है वहां पे वो सुकूली बच्चों को बचाने के लिए वो पाकिस्तान के आरभी की गोलियों से शहीद हुआ उसके चाती पर दो गोलियं लगी हैं और करीब दो तीन घंडे के उसके बाद उसकी मौत हो गई है जी मैं यहां पर यह एक स्पस कर रहा हुआ कि यह परवार बहुत ही चोटे परवारों में से गिला जाता है जो जस्पीद के फादर है सर्वन सिंग वो दिहारी के मजूरी का काम करते हैं इस इनके परवार में तीन जो है हैं वो भाई हैं और दो बहने हैं अभी जस्पीद पिछले नहों मेने पहले यहां पर चुटी भी है तो शुटी के समय है वो अपनी बहन की शादी करके गया था और उसने अपने बाप को यह भी कहा था कि अगर आप पैसे की कोई चिंता राज़ को अगर करजा भी हमारे पर चर जाएगा तो हम अपनी बहन की शादी जो बड़ी अच्छी तरह से करेंगे इस समय में बताना चाहूंगा कि जो गाह में महाल है वो बहुत ही शोग में है पूरा काउं जो है शोग में चाया हुआ हुआ है जी हाल मैं पैंदे में चोने दोस्ता ली तो ली गल करा र बहुत बहुत शुक्रिया इस पूरी जानकारी देने पर आगे भी नजर बनाई रखिया हमें एक बास फिर दुबार आपके पास आएंड़ी यह थी हमारी खास कबर आप देखते रहें वोईस अफ इंडिया